कि मैं इस पर कुछ नहीं कह सकता हूं क्योंकि सरकार समय समय पर निक्तिया करती आई है लेकिन जहां तक मेरा अपना मानना है कि सरकार का लगबाग हमारा धाई साल का कारकार हो चुका है और हम लोगों ने अपने गोशना पत्र में जो वादे किये थे काफ यता कूरे भी किये हैं लेकिन अभी जो वादे पूरे हम नहीं कर पाए हैं जो बचावा कारेकाल है उसमें और गती से काम करना पड़ेगा इसमें पॉल्टिकल अबॉट्मेंट्मेंट्स हैं मंतिमल का विस्तार है या जो भी करना है उसमें पार्टी और सरकार मिलकर आमरा बनाएंगे जैसे क कि अब जानते हैं कमिटी का निरमान हुआ था कही महने पहले दुर्भागवर्ष एमन पडिल जी का सरवास हो गया और उसके आगे काम नहीं हो पाया मुझे मिश्वास भी अब हुरोसा भी है कि अब और ज्यादा विले नहीं होगा और जो चर्चाएं की थी जो मोते उठा जिन इशूस पर आम सहमेधी बनी थी उस पर तुरंत प्रभाव से कारवाई होनी चाहिए और होगी असा मुझे लगता है मुझे तोने गांदी जी पर पोरो अश्वास है क्योंकि उनके आदेश से कमीटी बनी थी और कमीटी में दो सदस्य हैं अब चुना भी दो दे में सचिन पाइलेट खेमेगी पिछले साल जुलाई में बगावात और अगस्त मुई सुलय के बनी सुलय कमेटिक सिपारिश पर एक्संट टेकन का अब तक इंतियार है सचिन पाइलेट ने अब कमेटी में बनी सहमती के बिंदो पर ततकाल अमर करने एक बात उठाई है पाइलेट ने मुद्वार को परदेश कॉंगरेस मुकैला PCC में मेडिया से बातचीत में काया है कि कई माँ पहले एक कमेटी बनी थी और दुर्वागस अहमत पटेल का स्वर्गवास हो गया था उस पर आगे काम अभी नहीं हो पाया है मुझे विश्वास है कि अब ओर ज़्यादा विलम नहीं होगा जो चर्चाए कीती जिन मुद्व पर आम सहमती बनी थी उस पर तुरंत प्रवागस से कारवाई होनी चाहिए पायलेट ने काया कि मुझे सोन्या गांधी पर पूरा विस्वास है उनके आदिस पर इक कमेटी बनी थी अब इक कमेटी में दो सदेश्य उपचनाओ भी अब दो दिन में खतम हो जाएंगे पांच राज्यों के चुनाओ थे वह भी अब सांपत होने को है और मुझे नहीं लगता कि अब कोई ऐसा कारण है कि उस कमेटी के नेड़ने के किर्यान वंद में और अधिक देरी होगी जहां तक मेरा मानना है कि सरकार को ड़ाई साल पूरी हो चुक है और गोशनापत्य में जो आदे किये थे कुछ पूरे भी किये बचे और कारकाल में वादोग पूरा करने के लिए और तेजी से काम होगा इसमें राजनती नियुकती है मंत्री मंडल का विस्तार है और से पार्टी और सरकार मिल कर ये क्राइब बनाएंगे आपको बता दे कि सचिन पाइलेट ने अपने समर्ता गुदायक रमेश मिना और अन्य विदायकों के दलित आदिवासी विदायकों के साथ बेदवाव का मुद्ध उठाने पर भी पाइलेट ने समर्तन किये पाइलेट ने काया कि नाराजगी की बात नहीं है जो वेवारी को और सामजिंग मुद्ध है उन्हें हर जन परतिनी चाहिए सरपन्चों परदान होया सांसदों विदायकों उसे सम समय पर उठाते है मुझे उम्मीद है कि जन परतिनियों दिनों ने जिन बातों को उठाये उस पर तुन परवाव से कारव होने चाहिए यह समुद्ध है जो किसी व्यक्तिक नहीं बलकी पूरी समाज से जुड़े हुए सजीन पाइलेट कि इस बयान से अब देरी नहीं करने चाहिए